नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। आपने Swami Nityanand का नाम सुना होगा। अभी हाल में वो सुर्खियों में थे कि क्योंकि उनके गुजरात में जो आश्रम है वहाँ पे दो बच्चियों को कैद करके और चंदा जुटाया जाता था। इस मामले में दो महिलाओं की गिरफ्तारी भी हुई थी। इसके बाद जब उनके खिलाफ शिकायत हुई तो गुजरात पुलिस ने ये खुलासा किया कि पता चला है कि वो तो कब का देश छोड़ करके भाग चुका है और अब उसके खिलाफ एक्स्ट्राडिशन की कार्रवाई की जाएगी वगैरह वगैरह। जानते हैं Swami Nityanand कौन है? आपको याद है 2010 में Swami Nityanand अचानक एक साउथ की हीरोइन के साथ कंप्रोमाइजिंग पोजीशन में पाए गए थे, जिसको लेकर के सुर्खियों में आए थे। उसके बाद कर्नाटका में एक रेप केस में फंसे और अब जो है उनका नाम आया अहमदाबाद केस में। तो जैसे ही कर्नाटका में और तमिलनाडु का केस हुआ था, उसके बाद कहते हैं कि बाबा देश छोड़ करके भाग गया था। लेकिन ये बाबा तो बहुत बड़ा बाबा निकला, जिसने देश छोड़ करके भागने के बाद इक्वाडोर में जा कर के एक आइलैंड खरीदा और वहाँ पे उसने अपना स्वतंत्र संप्रभु हिंदू देश बनाया। और हिंदू देश बनाने के बाद बाकायदे एक कैबिनेट बनाई जिसका कि प्राइम मिनिस्टर होगा, पूरी कैबिनेट होगी। और अब खबर आ रही है कि बाबा वहाँ उसका प्रमुख होगा, यानी कि उसका वो राजा बन गया है। आप सोचिए कि उसने एक आइलैंड खरीदा, देश बनाया, राजा बना, कैबिनेट बनाई और उसका बाकायदे उस अलग पासपोर्ट, अलग झंडा, अलग निशान, सब कुछ बना लिया। यही नहीं, बाबा ने एक और काम किया, उसको एक तो हिंदू राष्ट्र बनाया ही बनाया, इसके अलावा जितना गुरुकुल परंपरा, एजुकेशन सिस्टम, मेडिटेशन, योगा वगैरह वगैरह सब कुछ का उसमें उसने प्रोविज़न किया है। और जो इनका ये देश बना है वो देश जो है त्रिनिदाद और टोबैगो, इनके आसपास उसकी सीमा लगती है। आ, वो तो जाकर के इक्वाडोर में आइलैंड खरीदे ही थे। कोई भी आइलैंड खरीद सकता है, आइलैंड खरीदने में कोई नई बात नहीं है। नई बात यह है कि बाबा ने आइलैंड खरीदने के बाद पूरा संप्रभु राष्ट्र बनाया, जिसको सॉवरेन स्टेट बोलते हैं, वो संप्रभु राष्ट्र बनाया, जिसका अलग झंडा होगा, अलग प्रमुख होगा, अलग प्राइम मिनिस्टर होगा, अलग कैबिनेट होगी, यानी कि सारी व्यवस्था। अब बाबा का स्वाभाविक सी बात है कि जिस बाबा ने अपना देश बनाया है वो उसका राजा ही तो होगा, चाहे उसका नाम वो वहाँ के हिसाब से कुछ भी दे दे, उसका प्रमुख ही तो होगा, संवैधानिक प्रमुख होगा, सबसे शक्तिशाली आदमी होगा, सबसे ताकतवर आदमी होगा। तो यहाँ की पुलिस, चाहे कर्नाटका पुलिस हो, चाहे तमिलनाडु पुलिस हो, चाहे गुजरात पुलिस हो, बाबा को बलात्कारी मान करके, अपहरणकर्ता मान करके, कैद करने वाला मान करके ढूंढती रहे। बाबा ने तो अपना देश बना लिया। ये ताजुब की बात है। आ, बीच में आपको याद आई, आ, याद होगा कि और भी लोगों के बारे में बात आई कि वो जा कर के बाहर अपना आइलैंड खरीद रहे हैं और आइलैंड खरीदने के बाद बहुत सारे लोगों ने भारत के आइलैंड खरीदा है। आइलैंड खरीदने में कोई बड़ी बात नहीं है, जहाँ पे आइलैंड ही आइलैंड है वहाँ पे आप भी जा कर के खरीद सकते हैं, वहाँ रह सकते हैं, बस सकते हैं। लेकिन बाबा ने तो देश बनाया, आप कह सकते हैं कि बाबा ने देश ही खरीद लिया और सब कुछ अपना वहाँ साम्राज्य स्थापित कर लिया। अब यहाँ की पुलिस ढूंढती है तो ढूंढती रहे। जैसे इसमें और कोई अपडेट मिलेगा इस बलात्कारी बाबा के बारे में हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।